इन दिनों हर दिन शिव और निमृत के बीच में आर्ग्यूमेंट और फाइट देखने को मिलता है। पूरे दिन में ऐसे कुछ ना कुछ इंसिडेंट जरूर होते हैं जिसमें शिव और निमृत एक दूसरे के साथ एग्री नहीं करते हैं। शिव निमृत एमसी स्टैन और सुम्बुल गार्डन एरिया में मस्ती कर रहे होते हैं। इस मस्ती के बीच में शिव ठाकरे का टोन कुछ यूं चेंज हुआ कि निमृत कौर आहलूवालिया को शिव ठाकरे की बातें डिबेट लगने लगी। उसके बाद शिव और निमृत में फाइट हो गया। एज अ कैप्टन निमृत को बिग बॉस के साइड से स्पेशल गिफ्ट हैम्पर मिलता है। इसमें जो भी खाना आया था निमृत कौर आहलूवालिया वो मंडली और शालीन के साथ शेयर करना चाहती है, लेकिन यहाँ पर शिव ठाकरे इतने गुस्से थे कि वो निमृत के पास ये खाने के लिए पहुंचे ही नहीं। सुम्बुल शिव के पास जाती है, सुम्बुल शिव से बात कर रही होती है तो यहाँ पर शिव सुम्बुल से निमृत की कंप्लेन करते हैं कि अगर मैं कुछ भी बोलूँ तो वो मुद्दा बन जाता है, यानी कि अगर निमृत मजाक कर रही है तो वो मजाक है और अगर मैं मजाक कर रहा हूँ तो वो डिबेट है। वह सुम्बुल शिव की बात सुनती है, उसके बाद वो निमृत के पास जाती है, निमृत को समझाने की कोशिश करती है। अब यहाँ पर निमृत शिव के बारे में बोलती है कि मैं भी तो ये बोल सकती हूँ कि वो सिर्फ मस्ती मेरे साथ करता है, लेकिन जो भी दिल की बात है वो सिर्फ स्टैन के साथ शेयर करता है। भले ही निमृत और शिव मंडली की वजह से, दोस्ती की वजह से एक दूसरे से बात कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि निमृत और शिव के बीच में कहीं ना कहीं दूरियां बढ़ रही है। अभी देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि क्या मंडली फिनाले तक पहुंचेगी या उससे पहले ही टूट जाएगी शिव निमृत की दोस्त। आपको क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए और साथ ही टेलीविजन से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।